सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस बीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस बीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि चीन की स्मार्टफॉन मेनुफेक्चरिंग कमपनी शाओमी ने दो अपने स्कूटर लांच कर दी हैं स्कूटर मार्केट में भी कतम रख दिया है जानीवानी फ़ॉन कमपनी शाओमी अभ लेक्ट्रिक वहिकर सेग्मेंट में अपना हाथ आज्माने जा रही है एक रिपोर्ट के मताबिक शाओमी दो नए स्मार्ट अलेक्टटर इस कूटर इन बार्केट में लेकर आई है 20 माई एवन प्रो स्कूटर लॉंच किये हैं आपको बता दें कि शाओमी कंपनी सस्ते स्मार्टफोन के लिए जानी जाती है अब आपको हम बतानी जा रहे हैं कि इन स्कूटर की प्राइस और फीचर्स के बारे में इन्फोर्मिशन जो हमें मिली है उसमें ये पता चला है कि इन स्कूटरों को चाइना में लॉंच किया गया है एवन स्कूटर की स्टार्टिंग प्राइस 2,999 चीनी यूँआन यानि करीब 32,000 इंडियन रुपीज बताई जा रही है वहीं दूसरे स्कूटर एवन प्रो की प्राइस 3,999 यूँआन यानि करीब 42,000 इंडियन रुपीज है यह बजन के मामले में काफी कम है लाइट वेट है इसका वेट 55 ग्राम है यह याओ AI स्मार्ट वोईस असिस्टेंट से लेस है दोनों का डिजाइन एक जैसा है जबकि इनके फीचर्स काफी अलग है शाँमी स्कूटर में फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक दिए गए है वहीं स्कूटर में 14 इंच के वेक्योम टायर भी दिए गए है शाँमी के इन दोनों स्कूटर में 6.86 इंच की स्मार्ट सेंट्रल कंट्रॉल स्क्रीन है यöसे श्याव ए- I smart voice control support मिलता है स्कूटर्स का ground clearance 160 mm है यह स्कूटर 25 km per hour की स्पीड से चलता है कंपनी ने कहा है कि एवन इस स्कूटर एक बार पूरा चार्ज होने पर 60 km तक चलेगा वहीं एवन प्रो एक बार चार्ज करने पर 70 km तक चलेगा तो शाओमी ने scooter market में भी अपना कदम रख दिया है ये electric scooter लेकर आ रही है फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इसी टाइब की odd tech वीडियो दिखने चाहते हैं तो please हमारे चैनल को subscribe केजी और जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ और अगर आपको इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो थैंक्स